जीवन का जो भी अनुभव हो, चाहे वो प्रकाश हो या ध्वनि, कोई स्वाद, कोई गंध या संवेदना, अनुभव का जो भी रूप हो,
Experience.
दर्द हो या खुशी, आपको होने वाला हर अनुभव मुख्य रूप से आपकी रीढ़ से संचालित होता है। अगर रीढ़ हटा ली जाए या जो रीढ़ से गुजरता है वो किसी तरह अव्यवस्थित हो जाए तो कोई अनुभव नहीं होगा।
In some way. We've always uh, symbolized the spine as the axis of the universe.
हमने हमेशा रीढ़ को ब्रह्मांड की धुरी के प्रतीक के रूप में देखा है। मुख्य रूप से आप ब्रह्मांड को सिर्फ अपने अनुभव के संदर्भ में ही जानते हैं। उसे जानने का कोई और तरीका नहीं है। आप अपने अनुभव के संदर्भ के बिना दुनिया में कुछ नहीं जानते। हाँ, आप समझे मैंने क्या कहा? आपके अंदर जो हो रहा है उसी से आप जानते हैं, या आप सोचते हैं कि आप जानते हैं, क्योंकि आप अस्तित्व को सिर्फ अपने अनुभव के संदर्भ में ही जानते हैं और आपके अनुभव का आधार वो है जो अभी आपकी रीढ़ से संचालित हो रहा है। तो रीढ़ को ब्रह्मांड की धुरी के रूप में देखा जाता है। आज हम जानते हैं
That
कि पूरा सौर मंडल एक छोटी सी बूंद है इस ब्रह्मांड में। कल सुबह अगर ये पूरा सौर मंडल गायब हो जाए तो कोई बड़ा खालीपन नहीं होगा, बस एक छोटा सा खाली स्थान होगा। बाकी ब्रह्मांड उस पर ध्यान भी नहीं देगा।
that's how
ये इतना महत्वहीन है। इसलिए योग में वे एक अलग आयाम तक गए और कहा, आपकी रीढ़ ब्रह्मांड की धुरी है। वे इसलिए नहीं कहते क्योंकि वे मानते हैं कि आप ब्रह्मांड के बीच में मौजूद हैं, बल्कि इसलिए क्योंकि आप सिर्फ़ अपने अनुभव के आधार पर ही ब्रह्मांड को जान सकते हैं और आपके अनुभव का आधार आपकी रीढ़ में है।
They are not saying because they believe you are capable of knowing the universe and the basis of your experience is in your spine.
अगर कोई इंसान वास्तव में चाहता है
Truly determine
कि इस धरती पर अपने अनुभव की प्रकृति को सौ प्रतिशत तय करे तो रीढ़ पर थोड़ी महारत हासिल करना ज़रूरी हो जाता है।
one hundred percent
जो इंसान अपने अनुभव की प्रकृति हर हाल में तय करता है, वही अपने जीवन की पूरी क्षमता खोजने का साहस करेगा, क्योंकि वो किसी भी चीज़ में कदम रखने से नहीं हिचकिचाएगा।
Only that determines the nature of explore the full potential because he wouldn't hesitate. If
अगर
your experience is determined by anything other than yourself,
आपका अनुभव आपको छोड़कर किसी और चीज़ से तय होता है तो स्वाभाविक है कि आप कुछ चीज़ों से बचने की कोशिश करेंगे और कुछ के पीछे जाएँगे।
you'll try to whatever you consider as those instigate,
जिन भी चीज़ों को आप अच्छे अनुभव को प्रेरित करने वाली मानते हैं, आप उनके पीछे जाएँगे।
stimulate pleasant experience,
जो भी चीज़ें आपके अनुसार बुरा अनुभव उत्पन्न करेंगी, आप उनसे दूर जाएँगे।
whatever you think will go away from.
जब आपकी चेतना में यह विभाजन हो जाता है कि आप अस्तित्व को दो भागों में बांट देते हैं तो परम मिलन को जानना अनावश्यक रूप से मुश्किल हो जाता है।
You divide knowing unity,
खुशी, प्रेम, आनंद पर इतना ज़ोर इसलिए दिया जाता है
so much joy, love, simply because of this, so that
ताकि आपका अनुभव किसी और चीज़ से तय न हो। अगर आप
if
यहाँ बैठकर यह सोच लें कि यह पेड़ आप में अच्छा अनुभव पैदा करता है और वो पेड़ आपके अंदर बुरा अनुभव पैदा करता है तो स्वाभाविक रूप से आप कभी वहाँ नहीं जाएँगे, आप बस यहीं घूमते रहेंगे।
this tree and that never step in that direction, hang around.
अभी यही हो रहा है। जीवन के हर पहलू के साथ यही हो रहा है। तो जब आप दुनिया को बांट देते हैं,
The world.
लोग आपको मूर्खतापूर्ण चीज़ें बता रहे हैं कि आपको अपने दुश्मनों से प्यार करना चाहिए। मुझे नहीं समझ आता कि जीवन को इतना कठिन क्यों बनाया जाए।
First make somebody,
पहले किसी को दुश्मन बनाओ और फिर उसे प्यार करने की कोशिश करो। यह बहुत मुश्किल है।
क्या यह बहुत मुश्किल नहीं है? अगर आप उसे दुश्मन न बनाएँ तो यह आसान होगा। उसे दुश्मन बनाओ और फिर उसे प्यार करने की कोशिश करो, यह एक असंभव शर्त है। नहीं? वे हमेशा आपके लिए असंभव चीज़ें तय करना चाहते हैं ताकि आप लगातार वहाँ जाएँ। चलिए संभावनाओं पर नज़र डालते हैं। सिवाय इसके कि आप दुनिया को न बांटें। दुनिया को गले लगाना बहुत मुश्किल है, है ना? अपनी चेतना में अगर आप बांट देते हैं कि ये मेरा है, ये मेरा नहीं है, तो हर चीज़ को अपनाने की कोशिश बहुत मुश्किल है। या तो सब कुछ मेरा है या कुछ भी मेरा नहीं है, ये ठीक है। कुछ भी मेरा नहीं है, ये एक मार्ग है, ये ठीक है। या सब कुछ मेरा है, ये ठीक है, ये काम करेगा, ये व्यवहारिक समाधान है।
You are my enemy, but I love you. This is very, very difficult. It's a torture.
तुम मेरे दुश्मन हो, पर मैं तुम्हें प्यार करता हूँ। ये बहुत ही मुश्किल है। ये एक यातना है।
And the fundamental
और दुनिया को विभाजित करने का आधार है कि कहीं एक चीज़ आपके भीतर सुखदता पैदा करती है तो दूसरी चीज़ अप्रियता। तभी आप दुनिया को विभाजित करते हैं, है ना? ये मुख्य रूप से बस जीवन चलाने का तरीका है। आप जानते हैं कि अगर आप यहाँ जाएँगे तो अप्रियता होगी और वहाँ जाएँगे तो सुखदता, तो धीरे धीरे आप वहाँ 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 जाने लगते हैं, यहाँ नहीं। और कुछ समय बाद आप वहाँ बिल्कुल भी नहीं जा पाते, क्योंकि आप जानते हैं कि आपके अंदर कितनी अप्रियता घटित होती है। जब आप खुद अपने अनुभव की प्रकृति तय करते हैं, सिर्फ़ तभी आप अपने भीतर उसे सुखद रख सकते हैं, चाहे आप कहीं भी हों। अगर लोग अप्रियता पैदा करते हैं तो वे आपके आसपास कर सकते हैं, आपके भीतर कभी नहीं। ये आज़ादी होने के बाद ही आप वास्तव में समावेशी हो सकते हैं, वरना आप अटक जाते हैं। हर छोटी ध्वनि जो आप सुनते हैं, देखिए कि क्या आप उसे अपनी रीढ़ से संचालित कर पाते हैं। जो भी आप देखते हैं, देखिए कि क्या आप उसे अपनी रीढ़ से संचालित कर पाते हैं। अभी मैं बोल रहा हूँ।
The sound itself
आवाज़ खुद इस तार से नहीं जा रही, बल्कि विद्युत आवेग के रूप में वो इस तार से स्पीकर तक जा रही और फिर बूम।
अगर मैं इसे काट दूँ तो वो काम नहीं करेगा, ये काम नहीं करेगा।
Spine is just like this. Spine itself doesn't know anything.
रीढ़ ऐसी ही है, रीढ़ खुद कुछ नहीं जानती, मगर वो हर चीज संचालित करती है।
Only
जो तारों के इस पूरे गुच्छे को समझता है, सिर्फ वही ध्वनि को सही तरह से मैनेज कर सकता है कि ध्वनि कैसी होनी चाहिए। हमें कुछ परेशानियाँ हुई हैं क्योंकि बहुत सारी तारें हैं। जब आप वहाँ मौजूद हर एक तार को समझते हैं, तभी आप ध्वनि को ठीक उस तरह मैनेज कर सकते हैं जैसा आप चाहते हैं, वरना बीच में कई सारी चीजें हो जाएँगी। यही चीज इसके साथ है। अगर आप इस पर थोड़ी महारत पालें कि यह कैसे संचालित होता है, तो आप ये पक्का कर सकते हैं कि अपने लिए कैसा अनुभव पैदा करना है, वरना सब कुछ संयोगवश होगा। जब आपके जीवन का अनुभव ही संयोग से घटित होता है, जब आपके अस्तित्व का तरीका ही संयोग से तय होता है, अगर आप यहां संयोग से मौजूद हैं, तो ये एक हो सकने वाली आपदा की तरह है। सिर्फ ये डर कि मेरे साथ क्या होगा, मेरे साथ क्या होगा, सब कुछ नष्ट कर देता है।
the beauty
इंसान की सुंदरता और गरिमा पूरी तरह खो जाएगी अगर मेरे मन में क्या होगा का डर बैठ जाए।
is there in my mind. You can
जानवर काफी ठीक रहते हैं। एक लालच है।
Any number of philosophers have gone into the forests.
बहुत से दार्शनिक जंगल गए और शांत और सौम्य, सौम्य नहीं कह सकते, जानवरों का शांत प्राकृतिक जीवन देखा। लोग इससे काफी आकर्षित हुए हैं और उन्होंने जंगल जाने और बिल्कुल उनकी तरह जीने की कोशिश की, सरल। ये आकर्षण बहुत बड़ा है मानव समाजों की उथल-पुथल के कारण। मगर आपको ये समझना होगा कि ये कभी कारगर नहीं होगा, क्योंकि
The sense of peacefulness
किसी जानवर में शांति की भावना बेखबरी के एक स्तर, अचेतनता के एक स्तर से आती है। आप वहाँ नहीं जा सकते, जो चाहे कर लें। जो चाहे कर लें, आप एक जानवर की अचेतन प्रकृति में वापस नहीं जा सकते। प्रकृति ने आपको चेतनता के इस स्तर तक धकेला है, आप चाहे जितनी कोशिश कर लें। आप कोशिश करके चेतन हो सकते हैं, आप कोशिश करके अचेतन नहीं हो सकते। कृपया ध्यान दीजिए। कम से कम आपका इतना ध्यान प्रकृति ने रखा है कि आप सिर्फ़ आगे जा सकते हैं, न कि पीछे। दार्शनिकों और बाकी अलग अलग तरह के लोगों ने इस आशा से जानवरों की तरह सरल जीवन जीने की कोशिश की कि जीवन ठीक हो जाएगा, मगर यह कारगर नहीं हुआ। ऐसा होने की वजह बाहरी स्थिति की जटिलता नहीं है। वजह यह है कि हम अपने अनुभव की प्रकृति को अपने अंदर तय नहीं कर रहे हैं।